नमस्कार, आप देख रहे हैं HCN News और आपके साथ मैं हूं कमल नयन। आइए बात करते हैं आज की बड़ी खबरों के बारे में। जम्मू कश्मीर विधानसभा भंग किए जाने से कश्मीर में राजनीतिक हालात तेज होती जा रही है, जहां विपक्षी पार्टियों ने राज्यपाल सत्यपाल मलिक पर यह आरोप लगाया है। राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने फैसला दिल्ली को देखते हुए किया है, तो वहीं जम्मू कश्मीर के राज्यपाल ने इस फैसले को एकदम सही ठहराया है। इतना ही नहीं, राज्यपाल मलिक ने एक बड़ा खुलासा किया है। श्रीनगर में एक कार्यक्रम में राज्यपाल ने कहा कि दिल्ली की तरफ देखता तो सरकार सज्जाद लोन की सरकार बनानी पड़ती। मैं नहीं चाहता कि इतिहास में मुझे बेईमान इंसान का दर्जा दिया जाए। मैंने मामले को ही खत्म कर दिया है। अब गाली की परवाह नहीं है। मैं संतुष्ट हूं कि मैं जो किया सही किया। आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर में सरकार बनाने के दावों के बीच 21 नवंबर को राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने विधानसभा भंग कर दिया था। Mehbooba Mufti की पार्टी pdp ने congress और नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ मिलकर सरकार बनाने का दावा फैक्स के जरिए पत्र भेजकर किया था। देश और दुनिया की तमाम अहम खबरों के लिए आप देखते रहिए HCN News. बेल आइकन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें।